नमस्कार में हूं मैक शर्म और इस वक्त आप ये लाइव तस्वीरे देख रहे हैँ हरयाना के करनाल से करनाल की रावर रावर के पास लगती करनाल नहर से जहाँ पर आप देख सकते हैं अपने पिता के लिए एक बेटी आप पर रोती हुई पिता के लिए बेटी आप पर रोती हुई क्योंकि इस बेटी की शादी होने वाली थी और आप शायद सुनकर हैरान हो जाएंगे इस पुछ नियाए फ्री फंट किया पुलिस लाख इनोंने पुछ नियाद के बसकी बात कि अपैण जाम एक प्टी टियूटी करका बड़ा गर जाया का रांत अपना सोजा करण की तंद खब्ड़ा मेंट के पसकी बाद कुछ नहीं नहीं है पर दिए उधर हो जाए हमारो दमकी मिली थी यह लड़की तेरी मेरे घर आएगी और मेरी मासिय वह भी आईगी पहले तेरी मासी आएगी फिर आती जाएगी क्या नाम है आपके पिता का नीरच कब से गाये गाउं से आए थे खुद गाये प्रदीब को फोन किया पर दीब को मेरे पापा का आए क्या ते दुफया तक मेरे पास था और शाम को चले गया और मेरे पापा सड़े छे बजे पीसे उनका फोन भी माँ पे मिला उस गड़ में सूरज कलोनी के यह तमाम लोग आप देख सकते किस तरीके से पूरे के पूरे के पूरे कलोनी के लोग है और यह मैं आपको बहताना चाहूंगी नहर के अंदर इस वक्षव सभी को दिखाई दे रहे क्योंकि नहर के अंदर इस वक्षासा पानी नहीं है इसलिए शव साफ तोर पर नजर आ रहे है जो नीरज है उनी की भावी है जो वहाँ बीचो बीच आपको दिखाई दे रहे होंगी काफी ज़्यादा रोती हुई काफी ज़्यादा विलाप करती हुई उनकी दोनों बेटिया यहाँ पर किस तर परान कर देने वाला मामला यह रहा कि पहले व्यक्ति को जिस तरीके से परिवार वालों का रोप है कि पहले व्यक्ति को अग्वा किया जाता है उसके बाद हत्या कर दी जाती है और नहर में नहर में आप देख सकते हैं व्यक्ति का शाम मिला है नीरज व्यक्ति का नाम बता तो यह पूरा मामला यह ठेके वाड़े यहां से खुर्दा साखोल रहा इन्होंने इसको फोन मारा में मेर बाभी को लेने का आधा गाओ में साधी के लिए तो फोन मारते एक दम उनके पास गया मोर्ट साइकल आम को यहां मिली पीर के पास वह एक अंकल हमारी से नहीं उसने मांट बजे हमको बता बोले तेरा भाई वहां गया हूँ है एकम मंगा तेरे भाई ने तो उसके पैर में बिचारे के चोट लगी थी वह उदर पे खड़ी कर गया मोर्ट सेगिल एकम तो अमने दिया नहीं नहीं से मांगा तुम आपने भाई को डूलो पैसे भी लेके गया साथी का समान के लिए सारे पैसे भी निखा लिए से और इसको मैं उदर पता करने के लिए एक हमारे को एक होटर ले उतर पे इसके पहले लट वारे उन लोग ने इधर से बिला के कौन लोग है वह वह सेखपुरे हैं पर दीप एक संजे बताते हैं क्या रंजिस थी उनकी बादी तो मुंस का स von a Re ुव है पर त्युन प्रदी पर इसके लिए मैं इससे मना कर दिया क्योंकि वह इस इससे दुगना भड़ा फास इसने मना कर दिया फिर साлемजिता हो रहा तो पहले मेरे गरमें सस्फाइब बजेगी तब तुम्हारे घर में शाद्धी होगी कल से मेरे देवर ला पता है पुलिस वालों नहीं कोई कारवाई नहीं करी पूरी रात भर हमारे घर के आदमी सारे बैठे कल बरात आनी है और आज दुखों का पहार पूरे परिवार पर यहां पर तूट पड़ाए किस तरीके से एक बेटी जिसकी कल बरात आनी थी डोली यहीं से उठनी थी और सामने पूरे मामले में क्या कुछ कहना है और पूरे मामले में क्या कुछ जानकारी थी और क्योंकि जिस तरीके से परिवार वालों का ये पूरा पूरा आरोप है कि शेकपुरा गाओं के ही वो लोग हैं जिनोंने इस हत्या को अंजाम दिया है लेकिन ये पुलिस जांच का भी फिलहाल विशे बना हुआ है अभी परिवार वालों ने सिर्फ आरोप इस तरीके के लगाए है कि पुरानी शादी को लेकर इकोई रंजिस चल रही थी जो लोग बताए जा रहे हैं जो दूसरे गाउन के हैं वो चाहते थे कि पहले हमारे घर में शादी हो या फिर जिस बेटी की शादी कल होनी है ऐसा परिवार वालों का कहना है कि वो चाहते थे इस बीटिया की शादी हमारे घर में हो यह सारे यारो परिवार वालों के फिलहाल के लिए बने हुए लेकिन यहां पर आप देख सकते हैं कि मोके पर पुलिस की टीम है पहुंच चुकी है मेरी आप सभी लोग उसी अपील रहेगी जो भी लोग इस ख़बर को इस साथ की साथ जरूर शेयर करें और यह आप देख सकते हैं सक्टर 32-33 स्थाने के एसे चों है गुर्विंदर सिंग वो मौके पर पहुंचे हुए सर क्या जानकारी मिली थी आपका मैं विया मैं एक मिसिंग की कंप्लेंट पर आप तो उस पर हमने राती केस रिजिस्टर कर द सर परिवार वाले हट्या का अरोफ लगा रहे हैं और जो है वो स्टेटमेंट देते हैं उसके कारवाई करती हैं सर कल भी कोई नाम दिये गए थी शेकपुरा गाउं के कुछ लोगों की अब क्या कारवाई की जारी है अब कर रहे हैं पोस्ट मार्टम करवतने हैं एफसल की टीम बता रहे हैं कि मोके पर पहुंचने वाली है और उसके बाद ही शव को पुलिस कबजे में लेकर पोस्ट मार्टम हाउस भिजवाएगी और उसके बाद ही आगामी जान शुरू की जाएगी लेकिन परिवार वालों का साफ तोर पर यारोब जरूर है कि हमारे घर के व् हमारे हैं परिवार के सरी के से विलाप करते हुएं परीवार वाले के सविलाप करते हुए निरज के पत्निया क्या नाम है अपका जी कब से गायब थे लापता उनके पास दो फोन ते एक फोन दाज साड़े दस बज़े और दूसरा दो धाएं बज़े मिला उनका फोन था जी उसका फोन ने उठा था जी और फिर क्या को ते जब ने करवाया तो उन्होंने वह सुचा कि हां भी पता लगा लोग वज़े से उसके बाद मुझे ने इनको पात का पता लगा ना गिंगा और आस तक मैं जानती हूं मेरे पती को किसने मरवा दिया जानती हूं क्या लगता है जी उनके यादोस हैं यह पर्दी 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 जी संजे है क्यों लगता है वो क्यों मरवाएंगे अगर जो समानी किस बात की जी मैं बताती हूं आपको कि वह एक दूसरे पहले वो थे उन्हें ना ऐसे से पता नहीं किस बात की के लगे पहले आप मेरी लड़की की साधी करो फिर आपकी लड़की ने ना तो मरवा दूं की उठाया जी फूं का सुच अब सूबह उठाया उन्होंने और ऐसे से हमने क्या किया था उन लोगों का कुछ भी निया हम आप उट बैर थी कि उन्हों में हस्मेंट ने का तह मैं आप ही आते हूं मुझे पती ने बुलाया है जब गह थे घर से तो ऐसे कहा था जी कि मैं दिखाई दे रहा है मेरी आप सभी लोगों से यही अपील कि जो भी लोग इस खबर को इस वीडियो को देख रहे हैं इसे साथ के साथ जरूर शेयर करें आप दिख रहे हैं इबन 24 मैं हूं महिक शर्मा हरयाना के करनाल से आप सभी के साथ लाए धन्यवाद अब यहां तक आही गए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और नीचे दिएगे बेल आइकन को जरूर दबाए ताकि हर खबर सबसे पहले पहुंचे आप तक